आज अगंदा दोशे उनन चास बर्ष अगाडी को बिजे पर कश्टो छोला के तपैं कल्पनगर शक्नोंचा चारे ये तर्फ जंगलने जंगल सिमित मानिश हरू पुरातन समाज स्रेपाज बडा महाराजा दिराज पृथिवनारन सहारे विक्रव सम्बत 581675 गते बिजेपूर राजे कभजा गरे अववमात तके हरूलाई एही विष्टार को सार को सरी पृथिवनाररन सहाले तत्काली बिजेपुर्राज जलाई कसरी बिशाल नेपल में एक गरण करें बन्ने कुरा शुनाउना गईरे एक चुछू पासाचा यहारूले यो भूलोलाई मन पराई दिन उनेचा साथा यो चैनल लाई सस्क्राइब गरी फेरी पनी एस्ताई एथार्थ परकता हारू पसकनको लागी मले उसला परदान गरी दिन उनेचा बन्ने मैं इले भरपूर आचा लिएक चुछू नमस्कार मेरा नाम लोकेत्र बुड़ा थक्यो मैं एस स्टोरी इनफेक चैनल मा यहारू सबैलाई हार दिक स्वागत करना चाहां चुछू आजा मंदा दूशे उननचास वर्चत पहला नेपाल को प्रवी भाग खम्मवान रा लिमुआन छेतर मा बिवक्त थे कोशिपूर्वा को छेतर लाई लिमुआन छेतर बनित्यों यो लिमुआन छेतर मा एक शक्चली राजिया जसको नाम विजैपूर थे यो कोशिपूर्वा को हाल को धराने स्थे ते बिजैपूर हो जहां कामद तस्षेन नाम वरे करा रहे थे बिजैपूर अंदर गत अहिलेको संपूर्ण कोशिवारी पटिको छेतर सुन्षरी मोरम जापा इलाम चैनपूर पात्थर संगसवा अर्थात एस राजिको पुर्विशिमाना सिकिम्ठियो किरा दिवान मुरेहां को नाम माठाने मोरको नामगरन उनगाएको मानेंचा एसे करम मा कोचे बंगसा को पुरा नगरिकना बिजैपूर को इथिहास बढ़न गणू परता हरी यो पुरा होना सकते न यो अधुरे रहांचा एहर था शूरुमा विजेपुर मा कुचे राज बंग्षा डाक्टर राजाराम सुबेदी का अनुसार सांगला इंग कुचे बंग्ष का पर्थम राजा थे जसले हाल भगना वसेश्मा राएको विजेपुर इस्तित भाताभूंगे दर्वार का नाम लेचिनी को संदर जनब बनाएका थे यो राज बंग्षा हाल को जल्पाई गोडी इस्तित कुच बिहार नाम को इस्तान बटाए विजेपुर आएको थे बिजेपुर नारायन राय उचे बंग्षकां अंतीईम राजा थे इहां राजा बिजे नारेन रायेका दिवान अथवा राजा बिजे नारेन रायेका दिवान अथवा आधाको समय को बुख्यों मद्र थी इनको बिजे नारेन की सुमदरी राजकुमारी सब बुख्यों मद्र बायेका थि इहां राजकुमारी बंदर्वी बिजे नारेन रायेकी छोरी जो अतिन्ध सुमदरी थी उनका मूरिहान उनकु शुम्लार 주री पनते अतокой मुमिल बाय का थि तर यो मूरिहान को प्रेख्रोण पैसि मूरिहान ले राजकुमाररी ले भाता ब्रदकार्विक आरकिलने भण्यवास यूकुरा राजकुमारी ले राजा सगा सिकाहेत गार्दा पर्छी बानदारी सगा बाटा मुरहां लाई फांशी दी निड़े गर्यू। मुरहां का छरा बजांगे बी नरेन सगा पर्तिश्वदनी। उनको पन्पा का राजा मुकुन्दा सिल्लाई बिजेपूर अकर्बादाना लगाए। उनले राजा मुकुन्दा सिल्ले अफना छरा लुहां सिन्को मेट्रिक्त्यूमा बिजेपूर हन्नको लागी सिन्ना पठाए। आद्राने गर्षक बिन्दा एहां जब मुकुन्दा सिल्लाई आक्रमर्बादाना पुक्साए। अब एक्ष पस्या बिजेपूर मुकत्यूर मुकुन्दा सिल्ले बजहां को सवयक निमिता आपना सुरा लुहां सिन्कों न्यतित्तोमा सिन्ना पठाए गाथि। लुहांग सेन नेतित्त को सेना लेटिस्ट न अधिसम्मा विजय गर्यों रकूची राजबंग्सको अंते भयो बजहांग को पने किरांस्तादार काई अक्रमन गट अंते हुना गयो तिसपस्चात बजहांग के साथा संतान हरूलाई राज मुकुन्दा सेनले विजय पूर को दिवान न्यूक्त करी दि विजय पूर सेन बंग्सको छेत्र अंतरगत आयो राज मुकुन्दा सेनले पालपा राज्य आपना छोरा हरूलाई भाग लगाई दि मक्वानपूर लोहांग सेन को भागमा परियो उन्य मक्वानपूर को राजा भय मुकुंद सेनले पाल पराज्या आपना छोरा रुलाई भाग लगाई दे एस अंधर गत मक्वानपूर लोहांग सेन को भागमा परियो उन्य मक्वानपूर को राजा भय लोहांग सेनले बजह का स्वरालाई ताम्र पत्र दी दिवान पद्म न्युक्त करे र दस्क्रियात लाई मोकानपुर को अधिन मराई शासन ब्यवस्त काएं गणियाधिकार सुमित पर्दन करे शुरतारू दर्शक बेंद दस्क्रियात भन्नाले आजकू उशियंचल र मेचियंचल सम्पूर्ण रुपमा किरात पर्देश थ्यो लुआंग सेन को राज्य अब मोकानपुर देखी पुर्वमा जल्पाय गोडी दचन मा पूनिया तथा उतर में हिमालाय समक्कायम भयो उतर को तिबबत मोकानपुर को छिमिकी थ्यो लुआंग सेल्ले दस्क्रियात लाई दुई भाग मा बिवक्त गरे खंबुआन र लिम्बुआन प्रशाशनिक ब्यवस्त चलावना किरासुब भाहरो नियुक्त गरे तेस बखत को बिजेपुर को राध्यानी मोकानपुर थ्यो राजा लुआंग सेल्ले मठ मंदिर हरु जिर्णदवार गरे आजा को बिजेपुर इस्थित त इंतकाली को मंदिर उनके समय में बने को विश्वास करना सकेंचा दिवान बिद्याचंदर राय को अगर सरातामा आजा को बड़ा सुब्बा मंदिर को इस्थापना गरे गुथियो लुआंग सेन का छोरा रागाव नोयंदर सेल्ले राजय विस्तार गरे उनले पोनिया द धर्मेक रो प्रशाशनिक कारी हरु भरेका थे उनको समय में मुक्वनपूर राजय तीर भाग मां बाढ़ियो इतीन राजय हरको नाम करमशा मुक्वनपूर चोधन्डी और विजय पूर थे हर्यहर चंदर सेन का छोरा चटरप्वति इन्र सेन उनका नातिबिताता इंद् से कंतिम राजा रगुनार्थेंद्र सेन अथवा इने लाए कामधत शेन भरिन्तु चसलाए उनका दिवान बुदिकण रायले शड़ंद्र पुरवक सिकी में भोटे को जालमा पारे राण हरे इस पछी दिवान बुदिकण रायले चोदन डिवाट राजा कणा सेन लाई जि ना मात्रका राजा थे राजे को संपून हर्थकरता दिवान बुदिकण रायले थे इनले राजभार सामर्थक पद लियेर संपून सासन को हर्थकरता बाई राजगर थाले कणा सेन ना मात्रका शासक थे राजा कामदत सेन र भुद्धिकन राय बीच को सत्रुता राजा कामदत सेन ले दिवान भुद्धिकन राय का भाई भुद्धकन राय ले मारना लगाई का थे कामदत से र भुद्धकन राय बीच सत्रुता थे तसर्थ बुद्धिकन राया पहिला आपने ज्यान जगोनो का निमित्त पूणिया गए रपचे सिकिम मा गए रशरण लिएगा थे उनले बिजीपूर माझ भामला गरे वजय नम बनावन थाले यसका लागी पर्तिशूत को भावना लिए रव बुद्धिकन राया रे सिकिम करा जलाई अने कन पुरहारू लगाई आपने पक्षमा पारे सिकिम करा जाशंग उनले कामदत सेन ब्रुद्ध बदला लिना चाहे यसका लागी ये सिकिम करा जाशंग सललालियर सिकिम का भुटे सिपन हरू लाई बिज़ेपूर का राजा संग रादुत को रुपमा कुरागरना बार्तागरना पठाए तर उनी अरुको बित्री उनी से चाहें राजा कामदत सेन लाई शोड़ें रपुरवक मार न थियो उनी हरूले राजा का भुटे सेना लाई मोरंग पठाउन रा बार्तामा पश्टाउन रोद गरे कामदत सेन पनी सिकिम का राजा का दूत हरूने होलान गनी बार्ता का निमित्त मोरंग गए सिक्की में बोटी हरूले राजा कामदता सेन लाई सांधाती घंवालागारी मारी दिये इस पस्चात बुदिकन राय बिजेपुराय सासन को सरव सरवा भाई राजात करन थाले कौन सेन नाम मात्र का राजा थे राजा कामदता सेन राजा प्रिथमनारन सा बीच को सम्बन दा राजा कामदता सेन प्रिथमनारन सा का मावली भाई थे दिवान बुदिकन राय ले कामदता सेन को हत्य कराऊ दा राजा प्रिथमनारन सा अत्यंतरी साय का थे एसर्था उल्ले कमपनी सर्खार को पुणियामा रएको अधिकारे लाई एस बारे आपना उकिल मारफत उल्ले संबत अठार से तीश को जेठ मा बुदिकन रायालाई शरा नादिनों भने पत्र समेत पठाएका थे बुदिकन रायले विजैपूर र अमबरपूर हाल को सब्तरी अबईद रूत्मा कब्य गरी बसे को र उनका भाई कामदत सेन को हत्य गरी को आरव लगाएका थे साथ है बुधिकन रायलाई शोयनिक सहाये ता नदीनु भने रा समेत लिखीग कुरा इतियाशीरो मडी बाबुराम आचार्याने उले गर्णु भाईगो छा धियाशकार बाबुराम आचार्या का अनुसार प्रिफिमनारान साहले चोओदन्डी फत्ते गर्ना का निमती कामदते शेनको साय तालिने विचार गारे का थे तरा चोवु दंडी का राजा खणा सेन बुदि कडा राया समा मिले रा सदेत्र गरेको रा काम्लतत सेन को हात्य गरेको हुनाले प्रिश्मलारान सा उन्य अरोडाई डंडा दिन दत्त चित्त थी सक्माने बरहरू मौ विजे पुर्मा की भायको ठ्यू भन्ने यू एत्यासिक ब्रितान तको और को नया भाग उना चाड़ेने हजुर अरोडारू समक्छा ल्यावने छू मिरो एस इस्टोरी इन फ्यक्त च्यानल लाई सस्क्राइब गरे दी उचित प्रकार को कमेंट लाइक शेर गरी मलाई प्रशान गरे दिनोंच बन्ने मैली बर्पूर आसालिये गर छो धन्यबाद जय नेपाल